हेलो गाइस, आप लोग मस्त होंगे, खुश होंगे और आप लोग बहुत बहुत शुक्रिया वर्दी का जुनून के साथ आप लोग को लेकर आए हैं आज दूसरा क्लास। बहुत खुशी हो रही है दूसरा क्लास में आप लोग को जानना है, बेस से बेसिक से उठाए हैं आप लोग को संख्या पद्धति। दोस्तों संख्या पद्धति में बारह प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, एक एक प्रकार के आपको प्रश्न बताया जाएगा। जुनून है आप लोग में ना, ताकत है ना, आप लोग बैठे हैं, ताकत है ना, तो ताकत है तो लगा दो, लगा दो वर्दी का जुनून, वर्दी का जुनून अब लगा दो। अब देखना है तो हम कितने बाजुओं में है। और एक ऐसा हम लोग युद्ध लड़ेंगे जो शस्त्र से नहीं स्याही से लड़ा जाएगा। ये हरमित चैनल जो है ना एजुकेशनल वीडियो, इस पर अब शस्त्र से नहीं स्याही से लड़ा जाएगा और वर्दी तो छीन के ही रहेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं संख्या पद्धति के बारह प्रकार। संख्या पद्धति में बारह प्रकार के प्रश्न आपके परीक्षा एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहला है प्राकृतिक संख्याओं के योग पर आधारित प्रश्न, दूसरा है संख्याओं के वर्गों पर एवं घनों पर आधारित प्रश्न, और तीसरा है योग, अंतर और गुणा पर आधारित प्रश्न, और चौथा पूछता है भाग की लंबी विधि पर आधारित प्रश्न, और पांचवा पूछता है गुणा और भाग पर आधारित प्रश्न, छठवां पूछता है भाग की गुणनखंड पर आधारित प्रश्न, और सातवां पूछता है भाजता पर आधारित प्रश्न, और आठवां पूछता है घातांकीय भाग पर आधारित प्रश्न, नौवां पूछता है अंकों पर आधारित प्रश्न, और दसवां पूछता है जानवरों पर आधारित प्रश्न, और ग्यारहवां पूछता है इकाई का अंक ज्ञात करना, और बारहवां हमारा विविध। विविध का मतलब होता है, विविध का मतलब होता है कि सभी क्वेश्चनों को मिक्सचर, मतलब ये टोटल को क्या कर देंगे, मिक्सचर। विविध मतलब छूटा छटका, भूला भटका, सारे चीज होते हैं। तो चलिए साथियों, एक एक टाइप के द्वारा हम आप लोग को पढ़ाते हैं और बताते हैं। छोटा से छोटा प्रश्न और बड़ा से बड़ा प्रश्न को हम लोग सरल तरीका से कैसे हल करेंगे ये हम आप लोग को बताते हैं। चलिए मेन टॉपिक को हम लोग देखते हैं, प्राकृतिक संख्याओं को योग पर योग पर आधारित प्रश्न। देखिए कल मैंने पहला वीडियो में इसके बारे में कुछ चर्चा किया था और दूसरा चर्चा मैं आप लोग के साथ कर रहा हूं। तो चलिए हम लोग दूसरा चर्चा आप लोग के साथ करेंगे, तब तक के लिए ये आपको हम मिटा दे रहे हैं।
चलिए जल्दी जल्दी जुड़ जाइए सभी लोग। हाँ जल्दी जल्दी भाई, जल्दी जल्दी देखिए, क्योंकि वर्दी का जिसका जिसका जुनून है वो जल्दी जल्दी जुड़ेगा। अब देखिए प्राकृतिक संख्या के योग और आधारित प्रश्न में भी कई टाइपें बनते हैं। टाइप नंबर ए, अब टाइप नंबर ए जैसे हो गया क्रमागत संख्याओं का योग। देखिए क्रमागत संख्याओं का योग, इसमें जैसे हो गया क्रमागत संख्याओं के योग पर आधारित प्रश्न, क्रमागत संख्याओं के, के योग पर आधारित प्रश्न। कहने का मतलब इसका यह है, क्रमागत का कहने का मतलब ही है कि इसमें देखिए प्राकृतिक संख्या भी आ सकता है, प्राकृतिक संख्या भी आ सकता है, सम संख्या भी आ सकता है, विषम संख्या भी आ सकता है, भाज्य संख्या भी आ सकता है और अभाज्य भी आ सकता है। कहने का मतलब है कि प्राकृतिक संख्या, सम संख्या, विषम संख्या और भाज्य संख्या, अभाज्य संख्या। कहने का मतलब है कि प्राकृतिक संख्या का मतलब होता है जो एक से शुरू हो और अनंत तक जाए, उसे हम प्राकृतिक संख्या कहते हैं बाबू। और दूसरा हम सम संख्या, सम संख्या उसे कहते हैं जो दो से विभाज्य हो। एक लड़का ने सवाल किया कि सर दो क्या है, सम संख्या है कि अभाज्य संख्या है कि भाज्य संख्या? तो मैंने कहा बाबू देखो, ये प्रश्न अभी आर आर सी ग्रुप डी में एक क्वेश्चन आया था कि दो पर सवाल उठा था, तो दो जानते हैं सम अभाज्य संख्या, सम अभाज्य संख्या है। देखो बाबू, हम कोई क्वेश्चन आप लोग को छोड़ेंगे नहीं, परीक्षा एग्जाम को देखते हुए कोई क्वेश्चन छोड़ेंगे नहीं और कोई क्वेश्चन आप लोग से सभी क्वेश्चन को सरल भाषा में हम समझाएंगे। तो दो क्या है, सम अभाज्य संख्या है। देखो बाबू, ये आरआरसी रेलवे में पूछा था कि दो क्या है, तो सम अभाज्य संख्या, ठीक है। और क्वेश्चन कभी कभी पूछ देता है कि ये देखिए पूछता है बाबू, देखिए एक सवाल और रेलवे ग्रुप डी में पूछा था, मैं बता दे रहा हूं आप लोग को क्योंकि परीक्षा में ये मिस्टेक मत कीजिएगा। पूछा था कि कौन अपरिमेय संख्या है, कौन अपरिमेय संख्या है। अब देखिए कौन अपरिमेय संख्या, ए नंबर में पूछा था दो बटे तीन, बी नंबर में पूछा था रूट चार, सी नंबर में पूछा था रूट नौ और डी नंबर में पूछा था पाई। बहुत बच्चे मिस्टेक करके आते हैं, चार नौ पर मार के आते हैं, लेकिन ये गलत हो जाएगा बाबू। इसका सही जवाब आप लोग को मिलेगा पाई, क्योंकि पाई कोई संख्या नहीं है। बाईस बटा सात हमने माना है, न कि मैथमेटिक्स माना है। देखिए बाईस ये पाई है, पाई का मान नहीं लिखना है यहाँ। पाई क्या हो गया, अपरिमेय हो गया।
और परिमेय संख्या और परिमेय संख्या आप लोग जानते ही हैं और अच्छे से पढ़े ही हैं। तो ये दो क्वेश्चन आप लोग को आरआरसी ग्रुप डी में आया हुआ क्वेश्चन है आप लोग को इलाहाबाद बोर्ड में, ठीक है बाबू। तो हम लोग चलते हैं आगे। हम लोग का मेन टॉपिक तो प्राकृतिक संख्या, सम विषम संख्या, भाज्य और अभाज्य है, इसलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं साथियों। चलिए चलिए इसको हम लोग देखते हैं बाबू। चलिए तो प्राकृतिक संख्या, सम संख्या, विषम संख्या, भाज्य और अभाज्य के लिए हम लोग परीक्षा में देखते हैं। हमारा कहने का मतलब है कि एग्जाम में या कई किताबों पुस्तकों में आप लोग देखते होंगे कि प्राकृतिक संख्या के लिए अलग सूत्र, सम संख्या के लिए अलग सूत्र, विषम संख्या के लिए अलग सूत्र, भाज्य संख्या के लिए अभाज्य। तो हम इतना समय बर्बाद क्यों करेंगे परीक्षा में, एक सूत्र याद करेंगे और सारे क्वेश्चन को हल कर डालेंगे। देखिए प्राकृतिक संख्या के लिए आप लोग पढ़े होंगे n into n plus one by two, क्या मतलब है एन बराबर अंतिम संख्या। सम संख्या के लिए पढ़े होंगे एन स्क्वायर करी। तो क्या मतलब है इतना पढ़ने का बाबू? हमारा कहने का मतलब है कि हम एक सरल ट्रिक देंगे जिससे कि आपका एग्जाम क्या हो, निकल जाए। हमको ज़्यादा पढ़ना नहीं है और ज़्यादा घूमना नहीं है। ये चैनल हमने फ्री कराया है और फ्री सेवा करा रहे हैं, तो हमारा ये चैनल आप लोग के लिए है और हम आप लोग के लिए हैं। जितने छात्र पढ़ रहे हैं ये मेरा सौभाग्य है और आपका भी सौभाग्य है, ठीक है। तो हम लोग चलिए मेन टॉपिक पर चलते हैं कि बाबू हम एक ही सूत्र देंगे, काहे कि पचास गो सूत्र देंगे। सर बहुत बच्चे कहते हैं कि सर पचास गो सूत्र हमको नहीं चाहिए, तो हम भी पचास सूत्र नहीं देंगे। क्या मतलब है पचास सूत्र देने का? तो देखिए हमने एक सूत्र दिया योग का, योग का सूत्र हमने दिया प्रथम संख्या, मैंने पहला वीडियो में भी दिया है और इसको रिपीट करने के लिए दूसरा वीडियो में दे रहे हैं। प्रथम संख्या प्लस अंतिम संख्या, अंतिम संख्या बटा में दो गुणे एन। एक लड़का ने सवाल किया योग बराबर प्रथम संख्या प्लस अंतिम संख्या बटा में दो गुणे एन। एन का मतलब क्या होता है सर? एक लड़का ने सवाल किया तो एन का मतलब बाबू होता है अंतिम संख्या माइनस अंतिम, देखिए बाबू जिसको आवाज़ क्लियर आ रही है ना सबको, ठीक है, अंतिम संख्या माइनस प्रथम संख्या बटा में दो पदों का अंतर, दो पदों का अंतर और प्लस वन होता है, ठीक है। इसको लिख लीजिए, सूत्र को अच्छे से लिख लीजिए। सूत्र को हम लोग रटेंगे, देखिए कैसे रटेंगे। योग बराबर है प्रथम संख्या प्लस अंतिम संख्या बटा में दो गुणे एन होगा, और एन बराबर अंतिम संख्या माइनस प्रथम संख्या बटा में दो पदों का अंतर प्लस वन होगा। चलिए एक बार फिर से फिर से लग जाइए। योग बराबर प्रथम संख्या प्लस अंतिम संख्या, प्रथम जोड़ो अंतिम जोड़ो बटा में दो कर दो गुणा एन कर दो, एन मतलब अंतिम संख्या माइनस प्रथम संख्या बटा में दो पदों का अंतर प्लस वन, ठीक है। तो देखिए हम कूद कूद के भी पढ़ाते हैं। और कहने का मतलब है कि कैसों जुनून रखिए, कैसों वर्दी तो पाना ही पाना है। देखिए हमारा कम से कम सौ बच्चे तो सेलेक्ट हमारे तरफ से हों इस चैनल के तरफ से, कि मुझे खुशी हो। हमारे कई बच्चे सेलेक्ट हैं, आप लोग से मिलवाएंगे, चैनल पर टेंशन मत लीजिए। तो चलिए ये क्लियर हो गया। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं बाबू। चलिए थोड़ा थोड़ा हम बीच बीच में आप लोग से मजाक कर लेते हैं कि आप लोग भी आनंद में रहें, ठीक है। इसको मिटाते हैं बाबू। चलिए तो हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ठीक है। चलिए हम क्वेश्चन भी देंगे बाबू, ये भी बात है, एक भी क्वेश्चन परीक्षा में छूटेगा नहीं। तो चलिए एग्जाम्पल में हम लोग देखेंगे, जैसे मान लीजिए एक तीन पाँच सात डॉट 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 निन्यानवे का योग ज्ञात करें, योग ज्ञात करें। देखो भैया, तो हम लोग कोई जोड़ना है ना, तो पहले n का मान निकाल लीजिए। N बराबर होता है अंतिम संख्या, हम बार बार सूत्र भी लिखेंगे क्योंकि याद करा देना है, अंतिम संख्या माइनस प्रथम संख्या बट्टा में क्या, दो पदों का अंतर, अंतर अब प्लस वन। अब अंतिम संख्या भैया कितना है, निन्यानवे है, माइनस प्रथम संख्या कितना है बाबू, वन है। दो पदों का अंतर क्या है, एक और तीन में अंतर क्या है, तीन माइनस वन प्लस वन। अब देखिए निन्यानवे में से एक गया क्या बचा, अंठानवे, और तीन में से एक गया क्या बचा, दो प्लस वन। अब देखो बाबू यहाँ देखिए, अब ये दोनों कट जाएगा, उनचास हो गया, उनचास से क्या हो गया, कोई दिक्कत है बाबू, पचास हुआ। अब देखिए यहाँ हम सूत्रवा योग का लिख देंगे, योग बराबर क्या होता है बाबू, अब योग बराबर क्या होता है, प्रथम संख्या प्लस अंतिम संख्या, देखिए अंतिम संख्या बटा में दो गुणे एन। तब प्रथम संख्या क्या है एक, आई क्या है अंतिम संख्या निन्यानवे, बटा में एन कितना है भाई पचास। कोई दिक्कत है क्या? अब एक और निन्यानवे को जोड़ेंगे तो क्या होगा, सौ बटा में गुणे आई, देखा दो से पच्चीस दूनी पचास होता है, सौ गुणे पचास पच्चीस कितना हो गया पच्चीस सौ। एक लड़का कहा कि कोई सर इतना बड़ा आप जो बताए हैं कोई सरल ट्रिक है क्या आपके पास? मैंने कहा बाबू देखो सरल तरीका तो बहुत जगह होता है और ट्रिकी तो बहुत जगह होता है, साधारण प्रश्न भी जानना जरूरी है, लेकिन तुम कह रहे हो बाबू तो मैं एक सरल ट्रिक तुमको दे देता हूँ। देखो भैया ये निन्यानवे है, ये निन्यानवे है ना, अब निन्यानवे को एक जोड़ दोगे क्या हो जाएगा सौ, क्या हो जाएगा भैया? अब ये देखो ये अंतर कितना का है, दो का अंतर है, आधा कर दो दो, सौ का आधा क्या हो गया पचास, पचास का स्क्वायर कर दो क्या हो जाएगा पच्चीस सौ। निन्यानवे में एक जोड़ दो क्या हो गया सौ, निन्यानवे में एक जोड़ दोगे क्या हो जाएगा सौ, सौ का आधा कर दो पचास, पचास का स्क्वायर पच्चीस सौ।
कोई दिक्कत है? एक लड़का कहा कि सर, इसको लिख लीजिए, लिख लीजिए पहले। एक लड़का कहा कि सर अगर आपको ये वाला क्वेश्चन में देंगे तो हमको नहीं लग रहा है कि सर आ जाएगा। हम कहे देखो बाबू काहे नहीं आएगा, देखो भैया ये उनचास का कर दिया, अब कह रहा है उनचास ना सर सैंतालीस के करिए ना, उनचास वाला में तो पचास के पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस ला देंगे सर, जाने दीजिए ये मत कीजिए, सैंतालीस के कीजिए। हम कहे चलो भैया सैंतालीस के कर देते हैं, तो सैंतालीस में एक जोड़ दोगे क्या हो जाएगा बाबू अड़तालीस, अड़तालीस के आधा कर दोगे क्या हो जाएगा चौबीस, और चौबीस के स्क्वायर क्या होता है पाँच सौ छिहत्तर। कोई दिक्कत है क्या बाबू? इससे भी हल कर लो, इससे भी हल कर लो, कोई दिक्कत है तो बता दो हमको, आ तब लिख लो, जल्दी से लिख लो, खोलिए कॉपी जल्दी लिखिए। चलिए जल्दी से इसको लिख लीजिए। चलिए आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब देखिए, अब ये तो क्लियर हो गया। अब एक लड़का कहा कि सर ये तो आपने विषम संख्या के बारे में बताया है, सम संख्या के लिए एक सूत्र यह सूत्र लगेगा क्या? हम कहे हाँ यही समूह संख्या के लिए लगेगा। देखो दो प्लस चार प्लस प्लस आठ प्लस सौ का योग ज्ञात करें, मान लो कुछ भी कर सकते हो बाबू, देखो बीचों में से कर सकते हो, कहीं से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बीच में से भी आ सकता है, आठ से भी सौ तक आ सकता है, ठीक ना। सूत्र यही रहेगा। तो सूत्र हमारा क्या है, एन बराबर अंतिम संख्या माइनस प्रथम संख्या बटा में दो, अब दो ना, सॉरी सॉरी दो पदों का अंतर, दो पदों का अंतर अब प्लस वन। कोई दिक्कत है क्या? अब देखो एन का मान निकाल लो पहले, एन बराबर पहले निकाल लो, अंतिम संख्या क्या है हंड्रेड और प्रथम संख्या क्या है दो, और दो पदों का अंतर दो या चार में अंतर क्या है दो प्लस वन। ये देखो सौ में से दो गया क्या हुआ ninety eight by two plus one, देखो उनचास से क्या हो गया पचास हुआ। अब योग बराबर देख लो, यहाँ योग का सूत्र हमने क्या लिखा है, प्रथम संख्या प्रथम संख्या प्लस अंतिम संख्या बटा में क्या है भैया दो गुणे क्या हो गया है एन। अब देखो प्रथम संख्या मेरा कितना है, प्रथम संख्या क्या है भैया दो, और अंतिम संख्या क्या है सौ, बटा में दो गुणे एन का मान कितना आया पचास। कोई दिक्कत है क्या, पच्चीस दूनी पचास। अब देखो बाबू एक सौ दो गुणे पच्चीस, हम तो डायरेक्ट लिख सकते हैं, लेकिन आपको एक सौ दो और पच्चीस का गुणा मान लो नहीं आया तो यहाँ डायरेक्ट एक सौ दो और पच्चीस का गुणा कर दो। देखो भैया पाँच दूनी के दस आते हैं, अब ये पाँच सौ दस, अब ये क्या हो गया भैया दो सौ चार।
देखो जीरो पाँच पच्चीस सौ क्या हो गया पचास, कोई दिक्कत है? इसको मिटा देते हैं, पच्चीस सौ पचास, कोई दिक्कत है तो बता दीजिए, कोई दिक्कत है? तो पच्चीस सौ पचास क्लियर हो गया ना। अब देखिए हमारा कहने का मतलब है कि पच्चीस सौ पचास क्लियर हो गया। तो एगो लड़का कहा कि कोनो सूत्र सर ओकरा में तो बड़ा मजा पौले हैं जा, आधा करके कर दिले हैं, एकरो में कोनो मजा बा का? हम कहनी कि काहे नहीं मजा, सब में तो मजे बा, कौन दिक्कत बा मजा से। देखो बाबू एकरो के कर देतनी, सौ के आधा का होला बाबू पचास, आ ई देखो पचास विषम संख्या में तो हमनी के स्क्वायर करत रही जा, लेकिन एकरा में पचास से एक बढ़ा दे इक्यावन, तो ई का हो गई बाबू पच्चीस सौ पचास। इसमें जानते हैं, इसमें जानते हैं क्या किए हैं, ये सौ का आधा हो जाएगा पचास, अब पचास में एक जोड़कर इक्यावन से गुणा कर देंगे, हो जाएगा पच्चीस सौ पचास। एगो लड़का कहा सर बड़ा मजा पाए, लेकिन अब तो एगो दूसर का क्वेश्चन में मजा पवाई दी ना गुरुजी। तो देखो बाबुआ तुम लोग हल खुद करोगे, ये दूसरा क्वेश्चन में खुद करोगे तुम लोग। दो प्लस चार प्लस छः प्लस आठ plus dot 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 एक सौ बीस का योग ज्ञात करें। तुम लोग खुद घर से करोगे, खुद घर से करोगे, हमको नहीं करना है, तुमको खुद घर से करना है, ठीक है। तो चलिए आगे कमेंट में करिएगा ये क्वेश्चन को बना के, ठीक है। चलिए एक अब लड़का कहा कि सर बड़ा मजा पाए, सम विषम के तो बता दिए, प्राकृतिक संख्या के तो वो वाला वीडियो में बता दिए थे, लेकिन अब भाज भाज में बड़ा मजा पाएंगे सर जी। चलिए ये लिख लिए, चलिए लिख लिए, चलिए अब चलिए आगे चलते हैं। चलिए देखिए, चलिए आगे देखते हैं बाबू। सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और सभी क्वेश्चन को देखना है, पूरा वीडियो को आप लोग, पूरा वीडियो को आप लोग देखेंगे, ठीक है। अब देखिए, अब एक हम लोग का ऐसे आ गया, मान लो पाँच प्लस दस प्लस पंद्रह प्लस बीस प्लस डॉट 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 डॉट, मान लो सौ का योग याद करें। अब देखिए, ठीक, अब यही सूत्र एन बराबर अंतिम संख्या माइनस प्रथम संख्या बटा में, अब देखो दो पदों का अंतर, दो पदों का अंतर प्लस वन, ठीक है। अब अंतिम संख्या मेरा कितना है बाबू, देखो अंतिम संख्या मेरा हंड्रेड है, प्रथम संख्या क्या है पाँच है, और दो पदों का अंतर पाँच और दस का अंतर क्या है पाँच है ना, अब प्लस वन। अब सौ में से पाँच गया क्या बचा पंचानवे बटा में उन्नीस पाँचे उन्नीस से क्या हो गया भैया, बीस हो गया, कोई दिक्कत है? अब योग वाला देख लो भैया, योग का सूत्र होता है प्रथम संख्या, प्रथम संख्या प्लस अंतिम संख्या बटा में दो गुने एन। प्रथम संख्या क्या है भैया, पाँच है, अंतिम संख्या क्या है बटा में दो गुणे एन, एन का मान क्या है बीस है, दस दूनी क्या एक सौ पाँच गुने दस बराबर एक हजार पचास। कोई दिक्कत है क्या, बोलिए, कोई दिक्कत है, है? तो हम लोग ये क्लियर हो गया। तो ये बाबू सम विषम अभाज भाज कोनो बीच में संख्या कोई से संख्या हो तो आप लोग बना सकते हैं। इसके लिए हम तो आप लोग को चार गो क्वेश्चन दे देते हैं और कल फिर मिलते हैं। इसको क्वेश्चन देने के बाद फिर आप लोग बनाइएगा। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए, क्योंकि आप लोग भी वीडियो को ज़्यादा हम लंबा नहीं करेंगे, काहे कि अब क्लास एक घंटा का प्रतिदिन चलेगा, लेकिन अभी धीरे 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 धीरे, काहे धीरे धीरे चलेगा, क्योंकि आप लोग भी हैबिट में आदत में आएंगे। हम, हम लोग तो है ही है, हम लोग तो रोज़ क्लास लेते हैं, लेकिन आप लोग को आदत बनाना है। हम इस वीडियो का मेन मकसद यही है कि गांव देहात के बच्चे, गरीब गुरबा के बच्चे बड़े कोचिंग संस्थानों में नहीं पढ़ पाते हैं, तो हम लोग एक निःशुल्क चैनल को चालू किए हैं जिससे कि गरीब बच्चे हमारे से जुड़े और पढ़ें, अच्छा एजुकेशन प्राप्त करें Harmit education, Harmit educational videos से, जो कि एक अच्छा आप लोग को अच्छे, हम लोग काहे इतना मेहनत कर रहे हैं, आप लोग के लिए मेहनत कर रहे हैं। आप लोग के लिए मेहनत इसलिए किया जा रहा है कि आप लोग को सेलेक्ट हो, और सिलेक्शन लेना बहुत जरूरी है बाबू। तो चलिए मेन टॉपिक पर चलते हैं। हाँ तो चलिए अब क्वेश्चन हम लोग पाँच गो ले लेंगे आ, कल के लिए। एक प्लस दो प्लस तीन plus dot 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 पचपन का योग। हम देखो बाबू कोई भी क्वेश्चन पढ़ाएंगे उसका होमवर्क जरूर देंगे, क्योंकि हमको देखिए हमको सिलेक्शन चाहिए, हमको बतियाने का नहीं चाहिए। हमको बाबू वही लड़का पसंद है जो अच्छा लगता है, कि जो लड़का पढ़ने वाला हो। हमको ये नहीं कि बकैती करने वाला पसंद है, हमको जो पढ़ेगा उसको हम सिलेक्शन दिलाएंगे। अब देखो तीन छः नौ बारह डॉट डॉट डॉट, मान लो संतानवे, संतानवे न करके तुम निन्यानवे कर लो, लो खुशी। ये आप लोग का चार क्वेश्चन हो गया, लिख लीजिए चारों क्वेश्चन। तो हम लोग साथियों अब इसके बाद आप लोग इस क्वेश्चन को बनाइएगा और घर से जो क्वेश्चन नहीं आवे वो पूछिए, ठीक है? तो ठीक है, धन्यवाद।